भारत के बेरोजगार युवाओं के द्वारा बेरोजगारी के खिलाफ जो एक डिजिटल क्रांति प्रारंभ की गई थी, उस चिंगारी ने अब धीरे धीरे आग का रूप धारण करना प्रारंभ कर दिया है। लेकिन ये सिर्फ शुरुआत है। इसका अंतिम चरण आपको 25 फरवरी 2021 को सुबह के 11 बजे ट्रेंडिंग सेक्शन में देखने को मिलेगा, जब पूरे भारतवर्ष के न सिर्फ बेरोजगार युवा बल्कि उनके परिवारों के द्वारा भी इस मुद्दे को प्रमुखता से ट्विटर के माध्यम से उठाया जाएगा और हैशटैग modi rojgar do को नंबर वन पर पूरे वर्ल्ड वाइड कुछ ही सेकंड्स में आपको देखने को मिल सकता है। आज भारत की मेन स्ट्रीम मीडिया भले ही इन खबरों को प्रमुखता से नहीं उठा रही, लेकिन मैं उन तमाम सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर का धन्यवाद देना चाहूँगा जो कि बेरोजगारी के मुद्दे पर अभ्यर्थियों के साथ खड़े हुए हैं और लगातार इस मुद्दे पर वीडियो बना रहे हैं और लोगों को जागरूक करने की कोशिश कर रहे हैं कि यही समय है जागने का, जब सरकारों पर दबाव बना करके जो सिस्टम में गलतियां चल रही हैं उनको सुधारने की ज़रूरत है। एसएससी और रेलवे की रिक्रूटमेंट प्रोसेस में लूपहोल्स को लेकर के ये मुहिम शुरू की गई थी। यहाँ पर समस्या सिर्फ एसएससी और रेलवे के साथ नहीं है, किसी भी सेक्टर की आप जॉब रिक्रूटमेंट प्रोसेस को उठा करके देख लीजिए, सभी में कुछ ना कुछ खामियां जरूर हैं और सरकारों के द्वारा या फिर आयोग के द्वारा इसको सही करने पर कुछ भी आगे प्रयास नहीं किया जा रहा है, जिसकी वजह से अब युवा भी जाग चुका है और खुद अपनी लड़ाई लड़ने के लिए तैयार है, भले ही मेन स्ट्रीम मीडिया आपका साथ दे रही हो या फिर नहीं। यहाँ पर मैं टीचिंग जॉब्स रिक्रूटमेंट प्रोसेस को रिप्रेजेंट करूंगा और क्या कुछ उसमें खामियां हैं और क्या कुछ आपको भविष्य में करने की ज़रूरत है ताकि एसएससी और रेलवे के मुद्दे में कहीं शिक्षक भर्ती जैसे मुद्दे नीचे ना दब जाएं। इस वजह से आपको भी प्रमुखता से एक्टिव रहना होगा। आज तक मैं कभी भी अपने वीडियोज़ को शेयर करने के लिए नहीं बोलता हूं, लेकिन खुद आपकी भलाई के लिए मैं आज ज़रूर बोलूँगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और आपके जितने भी सहपाठी हैं, चाहे वो बीएड हो, बीटीसी हो या फिर कोई भी ऐसा प्रशिक्षण प्रशिक्षण का कोर्स किए हुए हों और भावी शिक्षक बनने जा रहे हैं, तो उनके लिए ये वीडियो देखना बेहद ज़रूरी है। आज भारतवर्ष की स्थिति ऐसी है कि भले ही हम एक लोकतांत्रिक देश में रह रहे हैं, लेकिन जब भी आप अपने मुद्दों को लेकर के सरकार तक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश करते हैं, चाहे शांतिपूर्ण तरीके से धरना प्रदर्शन करके या फिर सोशल मीडिया का प्रयोग करते हुए, डीफेम करने वालों की पूरी लाइन लग जाती है आपको हराने के संदर्भ में। यहाँ पर आप लोग किसान आंदोलन को देख रहे होंगे, वहाँ पर काफ़ी चीज़ें वहाँ पर ऐसी चली जिसको नहीं चलनी चाहिए थी कि ये खालिस्तान के लोग हैं और अपने लिए अलग देश की मांग कर रहे हैं या फिर इनके द्वारा जो झंडा खालिस्तान का झंडा उठाया गया, इस टाइप की डिफेम करने की बहुत सारी कोशिशें की गई, जबकि किसान आंदोलन के साथ जनमानस जुड़ा हुआ था। इस वजह से ये आंदोलन अभी तक इतना सक्सेसफुल हो पाया है। वहीं बात करें अगर जो modi rojgar do को लेकर के मुहिम डिजिटल क्रांति के रूप में चल रही है, तो उसमें आप देखेंगे कि डिफेम करने के लिए एक और ट्विटर हैशटैग का प्रयोग किया जा रहा है कि हैशटैग मोदी गर्लफ्रेंड दो। अब बताइए ये कैसे लोग हैं जो कि इतने गंभीर मुद्दे को भी इतने मजाक तौर पे इसको डिफेम करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर ये हैशटैग को इसीलिए ट्रेंड कराया जा रहा है ताकि बाद में ये कहा जा सके सरकार के द्वारा कि यहाँ पर सिर्फ मजाक के तौर पर modi rojgar do मुद्दा उठाया जा रहा है, क्योंकि इसी प्रकार से हैशटैग मोदी गर्लफ्रेंड दो भी चल रहा है, इसी प्रकार से कल को उठ जाएगा कि मोदी आ, खाना दो, इस टाइप से चल जाएगा। तो ये सभी बस डिफेम करने की कोशिश की जा रही है। और यहाँ पर जब मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ तो लगभग एक लाख से ज़्यादा ट्वीट हो चुके थे इसमें। तो ये एक लाख लोग कौन हैं जो रोजगार की मांग ना करके गर्लफ्रेंड की मांग कर रहे हैं? क्या ये बेरोजगार हो सकता है? आपको खुद समीक्षा करने की ज़रूरत है और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये लोग कौन हैं जो ऐसे ट्वीट करते हैं। जब आप सच्चाई के साथ खड़े होते हैं तो आपको बहुत सारी गलत शक्तियां हराने की कोशिश करती हैं और वहीं आज उत्तर प्रदेश या फिर भारतवर्ष में भी हो रहा है। यहाँ पर मैं बात करूंगा शिक्षा विभाग की। देखिए, शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश की अगर बात की जाए तो ऐसा विभाग है जिसमें धांधली अपनी चरम सीमा पे है। उत्तर प्रदेश में जो पिछली अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती हुई थी, जिसमें तत्कालीन पीएनपी की जो सचिव थी उनको निलंबित कर दिया गया था इस मामले में कि उसमें बहुत सारी धांधली हुई थी। बावजूद इसके उस भर्ती को रद्द नहीं किया गया, पेपर आउट भी था, पीएनपी कार्यालय में कापियां भी जलाई गई थी, सब कुछ सबूत मिले हुए थे, लेकिन बावजूद इसके उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा उस भर्ती को रद्द नहीं किया गया और भले ही पीएनपी सचिव को तत्कालीन उस समय निलंबित कर दिया गया था, लेकिन उसकी जांच जरूर करवानी चाहिए थी। जिस प्रकार उत्तर प्रदेश की सरकार उत्तर प्रदेश में पिछली भर्तियों की जांच करा रही है, निश्चित तौर पर इसकी भी जांच होनी चाहिए थी कि कितने स्तर तक इसमें धांधली हुई है और कौन-कौन लोग इसमें शामिल थे और उनको दंड मिलना चाहिए था। लेकिन एक तरीके से मामले को दबाया गया और माननीय कोर्ट के द्वारा भी इसमें सीबीआई जांच की आदेश दिए थे, लेकिन उसको डबल बेंच जा करके उस सीबीआई जांच के आदेश को दबा दिया गया। तो ये पूरा मामला उत्तर प्रदेश में हुआ था। अगर आप यूपी टेट का कोई भी पेपर उठा करके देख लें, लगभग सभी पेपर आउट होते हैं। डीएलएड परीक्षाओं का पेपर उठा करके देख लें, सभी सेमेस्टर के सभी सब्जेक्ट्स के पेपर आउट होते हैं। बावजूद इसके उस परीक्षा कराने वाली संस्था से कभी प्रश्न नहीं पूछा जाता कि आप क्या कर रहे हैं कि बार-बार पेपर आउट हो रहा है। जो भी उनके द्वारा परीक्षाएं कंडक्ट कराई जा रही हैं, चाहे यूपी टेट की हो, सुपर टेट की हो या फिर डीएलएड की परीक्षाएं हों, सभी परीक्षाएं पहले से ही आउट हो जाती हैं। बावजूद इसके उसी संस्था से बार-बार परीक्षा कराई जा रही है। और अभी जो जूनियर एडेड सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए लिखित परीक्षा का आयोजन होगा, उसके लिए भी पीएनपी संस्था को ही फिर से एक बार परीक्षा कराने की जिम्मेदारी दी गई है। तो ऐसी संस्थाओं से बार-बार परीक्षा क्यों कंडक्ट कराई जा रही है जो कि पूरी तरीके से असफल है सफलतापूर्वक परीक्षा को कंडक्ट कराने के संदर्भ में। वहीं अभी जो हाल ही में दो तीन चार फरवरी में deled 2018 बैच के चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा संपन्न हुई है, उसके भी सभी पेपर्स आउट थे। बावजूद इसके उनके सचिव के द्वारा ये स्टेटमेंट दिया जाता है कि पेपर आउट होने के सबूत नहीं मिले हैं और इसके खिलाफ अगर जो आवाज़ उठाएगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। यहाँ पर ऐसी घटनाएं हो सकती हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश में आप कुछ समय पहले देखे होंगे कि एक रिपोर्टर के द्वारा प्राथमिक स्कूल के रिपोर्टिंग करते समय ये दिखाया गया था कि वहाँ पर नमक और रोटी मिड डे मील में खिलाई जा रही थी, तो उस रिपोर्टर के खिलाफ एक्शन लिया गया। बल्कि एक्शन लिया जाना चाहिए था कि आपको जब पैसे अलॉट किए गए हैं तो आप नमक रोटी क्यों खिला रहे हैं, उस शिक्षा विभाग के उस अधिकारी पर कार्रवाई होना चाहिए था, बल्कि उल्टा उस रिपोर्टर पर कार्रवाई कर दिया कि आप इन चीज़ों को दिखा रहे हैं। तो निश्चित तौर पर लोकतंत्र में जो चौथा स्तंभ मीडिया माना जाता है, एक तो मीडिया बची नहीं है और जो थोड़ा बहुत सही कार्य करते हैं उनको भी दबाने की कोशिश की जाती है, और आम जनमानस जो इन सभी बातों पर बात कर रहा है उनको भी दबाने की कोशिश की जा रही है। आज एसएससी और रेलवे के मुद्दे को जिस प्रकार से आ, सर के द्वारा उठाया गया है, आप लोग समझ रहे होंगे, तो उनको भी डिफेम करने की कोशिश की जा रही है, उनको भी दबाने की कोशिश की जा रही है। तो आप सब उनके साथ हैं तभी उनकी ताकत बनी हुई है। आप सब आज मेरे वीडियोज़ को देख रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, तभी मेरी ताकत बनी हुई है। तो ये आपकी भी जिम्मेदारी है कि जो बंदा आपके लिए खड़ा है, आपकी मुद्दों के लिए लड़ रहा है, कम से कम आप उनको तो सपोर्ट करें। इसके अलावा दूसरा मुद्दा ये है शिक्षक भर्ती से संदर्भ में कि ये पंचवर्षीय योजना होती है, यानी कि पाँच वर्ष के बाद जब चुनाव आता है उस समय नई शिक्षक भर्ती की बात की जाती है, चार साल पूरे सरकारें सोई रहती हैं। आज उत्तर प्रदेश में माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने ये स्टेटमेंट दिया था कि शिक्षक भर्ती निकालना कोई बच्चों का खेल नहीं है, हमें वेतन देना पड़ता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं बता दूं कि अभी जो वर्तमान सरकार के द्वारा जो दो शिक्षक भर्ती कंडक्ट कराई गई है, अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती, ये इस सरकार के द्वारा भर्ती नहीं निकाली गई थी। ये सन 2017 में जब माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्रों का समायोजन रद्द किया गया था, यानी कि जो पिछली सरकार थी उसकी भर्ती थी, और इसको सिर्फ इन्होंने पूरा किया है, भर्ती इनकी नहीं है। जबकि ये ऐसा दिखा रहे हैं कि हमने ये भर्ती शुरू की थी और हमने ही ये भर्ती खत्म की है, यानी कि ये हमारी भर्ती है। देखिए, किसी भी सरकार से किसी भी युवा का कोई भी बैर नहीं है, वो सिर्फ अपने लिए रोजगार की मांग कर रहे हैं, आपसे तीन चार करोड़ की सैलरी नहीं मांग कर रहे हैं, वो सिर्फ इतना मांग कर रहे हैं कि आप उनको तीस चालीस हज़ार तक की सैलरी का एक जॉब दे दीजिए, जो कि उनका हक है। आपने ही उनको शिक्षा में प्रशिक्षण दिया है कि आप बीएड कर लीजिए, बीटीसी कर लीजिए, उसके बाद आप शिक्षक बन जाएंगे। जब आपके पास इतने रिसोर्सेज नहीं हैं शिक्षक को ऑक्यूपाई करने के लिए या फिर टीचर बनाने के लिए, तो आप इतने बीएड और बीटीसी के कॉलेज क्यों खोल रखे हैं? आज उत्तर प्रदेश में देखेंगे तो कुकुरमुत्ते की तरह बीटीसी कॉलेज हर गली में आपको देखने को मिल जाएंगे, और वो बीटीसी कॉलेज पूरा बच्चों का शोषण करने के लिए ही खोले गए हैं। उनके द्वारा प्राइवेट कॉलेज में इकतालीस हज़ार फीस के अलावा लगभग प्रत्येक सेमेस्टर में दस से बारह हज़ार अभ्यर्थियों से अलग वसूलते हैं ये निजी डीएलएड संस्थान, जिस पर सरकार या फिर पीएनपी या फिर एससीईआरटी पूरी तरीके से विफल है लगाम लगाने के संदर्भ में। आप अगर निजी डीएलएड संस्थान से संबंधित होंगे तो आप इन बातों को भली भांति जानते होंगे। तो ये किसकी जिम्मेदारी है कि अगर आपने ये कोर्स शुरू किया है और उन बंदों को आप रोजगार नहीं दे पा रहे हैं, तो बच्चा जवाब किससे पूछेगा? आप ही से तो पूछेगा। आपने ही कोर्स कराया था, आपने ही बोला था कि ये कोर्स कर लोगे तो शिक्षक बनोगे। अब जब शिक्षक बनने का कोर्स उसने कर लिया, वो अब बेरोजगार घूम रहा है, टेट क्वालिफाई है, सीटेट क्वालिफाई है, शिक्षक भर्ती का कोई पता नहीं है। आप अपने समय में कोई नई शिक्षक भर्ती नहीं निकाल रहे हैं, पहले वाली जो शिक्षक भर्ती चल रही थी उसका क्रेडिट ले रहे हैं। तो ज़रूरत है चीज़ों को समीक्षा करने की। शिक्षक भर्ती से संबंधित तीसरी समस्या ये है कि जो परीक्षा लेने वाली संस्था है उनके द्वारा बार बार गलत प्रश्न सेट किया जाता है। यूपी टेट 2018 का मामला उठा लीजिए, 17 का मामला उठा लीजिए। यूपी टेट 2017 का जो केस था वो माननीय सुप्रीम कोर्ट तक गया था। यूपी टेट 2018 माननीय इलाहाबाद और माननीय लखनऊ खंडपीठ में लंबित था और अभी जो यूपी टेट 2019 का सर्टिफिकेट विभिन्न जिलों में वितरित हो रहा है उसका केस अभी भी माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट में लंबित है और उसकी सुनवाई चल रही है और मार्च में फिर उसकी सुनवाई लगी हुई है। तो ये कैसा सिस्टम है कि जो परीक्षा का आप रिजल्ट बांट रहे हैं, अभी प्रश्नों के गलत होने के केस अभी भी कोर्ट में लंबित हैं। तो निश्चित तौर पर इन सब में बदलाव करने की जरूरत है, क्योंकि वो परीक्षा संस्था ऐसी है जिसके द्वारा प्रत्येक वर्ष गलत रूप से प्रश्न सेट किए जाते हैं। कोई भी शिक्षक भर्ती उठा करके देख लीजिए, उत्तर प्रदेश का अगर है तो माननीय सुप्रीम कोर्ट में गलत प्रश्नों को लेकर के जरूर एक याचिका पड़ती है। ये ऐसा क्यों होता है? क्यों आपके द्वारा विवादित प्रश्नों को बार बार परीक्षा में शामिल किया जाता है, या फिर क्यों गलत प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं जिससे बच्चे बाध्य हों माननीय कोर्ट का दरवाजा खटखटाने के लिए। उत्तर प्रदेश में जब भी कोई नई शिक्षक भर्ती निकलती है तो बच्चों से ज़्यादा वकीलों में खुशी की लहर दौड़ती है कि अब नया केस फिर से कोर्ट में आएगा और फिर से चीज़ें लंबित होंगी और हमें हमारी सैलरी तो मिलेगी ही। तो ये सभी चीज़ें खत्म होनी चाहिए। एक साफ सुथरे आयोग का गठन करिए जो कि सही तरीके से प्रश्नों को सेट कर पाए। डेढ़ सौ प्रश्न आप सही से सेट नहीं कर पाते हैं और बच्चों की योग्यता पर बात करते हैं। बार बार ये कहा जाता है कि उत्तर भारत में योग्यता की कमी है, बच्चे यहाँ शिक्षक बनने लायक नहीं है। क्यों आप अपने आयोग की कमियों को नहीं दूर कर पा रहे हैं? अब देखिए, शिक्षक भर्ती में अगर आप भविष्य में सम्मिलित होना चाहते हैं और अपने भविष्य को सुरक्षित रखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। मैं आप ही के मुद्दे पर बात करने जा रहा हूँ। देखिए, आप हैशटैग modi rojgar do को तो ट्वीट करिएगा करिएगा, साथ ही उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती से संबंधित आपको एक और और हैशटैग चलानी है जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, hashtag no U P P R T no vote yogiji, यानी कि अगर शिक्षक भर्ती नहीं तो वोट भी नहीं। इस हैशटैग को आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज करिए और आज ही से यूज करना शुरू कर दीजिए। और 25 फरवरी 2021 को सुबह 11 बजे से लेकर के आप दिन भर, भले ही आपको 100-150 ट्वीट क्यों ना करना पड़े, भले ही आपकी आईडी टेम्परेरी के लिए ब्लॉक क्यों ना कर दिया जाए, लेकिन आप अपना जी तोड़ मेहनत करिएगा और इस ट्रेंडिंग सेक्शन में ये नंबर वन पर उत्तर प्रदेश में और भारत में भी 3-4 नंबर पे जरूर आना ही चाहिए, तभी आपके मुद्दों को प्रमुखता मिल पाएगी। क्योंकि एसएससी और रेलवे वाले जो बंदे हैं वो बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, लेकिन आप शिक्षक हो करके जो समाज को शिक्षित करने का कार्य करता है, आप अपने लिए ही खुद एक्टिव नहीं है तो आप दूसरे को क्या एक्टिव कर पाएंगे। तो आपकी ये जिम्मेदारी बनती है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। स्क्रीन पर दिख रहे hashtag का प्रयोग आपको करना है और आज ही से दिनांक 25 फरवरी 2021 के सुबह 11 बजे से लेकर के रात तक आपको पूरा ये ट्विटर हैंडल यूज करते हुए इसको नंबर वन पर ट्रेंड कराना होगा। बहुत लोग ऐसे भी हैं जो इस पूरे कैंपेन को डिफेम करने की कोशिश करेंगे और बार-बार अभ्यर्थियों को डीमोटिवेट करने की कोशिश कर रहे हैं कि ट्विटर से क्या होगा, सोशल मीडिया से क्या होगा। देखिए दोस्तों, इस ट्विटर का यूज करते हुए आप अपनी ताकत दिखा पा रहे हैं कि भले ही पॉलिटिकल मुद्दा रोजगार को बनाया जाता है चुनाव के समय, लेकिन ये एक पॉलिटिकल मुद्दा नहीं है, ये एक बहुत जेन्युइन समस्या है जिसको सिर्फ चुनाव के समय चर्चा करने की जरूरत नहीं है। इसकी चर्चा हर रोज़ होनी चाहिए, क्योंकि सरकार ने खुद बोल करके ये सत्ता में आई थी कि 2 करोड़ रोजगार वो प्रत्येक वर्ष जनरेट करेंगे। 2 करोड़ तो छोड़िए, आज ऐसी हालत हो गई है कि 2 करोड़ लोग प्रत्येक वर्ष अपनी जॉब गंवा रहे हैं। तो ज़रूरत है आपको जागरूक बनने के लिए। भले ही लोग आपको डिफेम करेंगे, आपको दबाने की कोशिश करेंगे, लेकिन मेरी ताकत आप सभी अगर मेरे साथ हैं तभी मेरी ताकत है। बहुत लोग इससे संदेह की स्थिति में भी होंगे कि इन सभी चीज़ों से क्या होगा। तो देखिए, केंद्र सरकार को तो 2024 में जवाब देना होगा, लेकिन अगर बात करें उत्तर प्रदेश सरकार की तो इसको अगले वर्ष यानी 22 में ही जवाब देना होगा जनता को। तो लोहा गर्म है और वार तभी करना चाहिए जब लोहा गर्म होता है। यहाँ पर एक चीज़ मैं ज़रूर मेंशन करना चाहूँगा कि मैं आप सभी के साथ तभी तक सिर्फ खड़ा हूँ जब तक आपकी भाषा सभ्य होती है। आप कहीं भी केंद्र सरकार या फिर राज्य सरकार के बारे में कुछ भी वर्ड्स लिख रहे हैं तो एक बार ज़रूर जांच लीजिएगा कि क्या वो भाषा सभ्य है, क्या इसका प्रयोग किया जा सकता है। आप सही शब्दों का ही प्रयोग करें तभी आपका कैंपेन और ज़्यादा मजबूत होगा। कहीं भी आप शब्दों का प्रयोग ना करें किसी भी राज्य सरकार के लिए या फिर किसी भी व्यक्ति विशेष के लिए। इस बात का आप लोग विशेष रूप से ध्यान देंगे। इस वीडियो के अंत में मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि इस हैशटैग का प्रयोग करिए, ज़्यादा से ज़्यादा करिए, अपने घर वालों से करवाइए, अपने परिवार के सभी सदस्यों से कहिए और अपने परिवार को भी ये वीडियो ज़रूर दिखाइएगा ताकि उनको भी पता चले कि सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। आपके बच्चे मेहनत कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ उनकी गलती नहीं है कि अगर जॉब नहीं हो पा रही है, बहुत सारी खामियां हैं, बहुत सारी लूपहोल्स हैं और उनको भी मोटिवेट करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जागरूक करें और इस हैशटैग का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि आपके मुद्दे प्रमुखता से उठ पाएँ। भले ही आप ट्विटर यूज नहीं करते हैं, यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो पड़े हैं ट्विटर को यूज करने के ट्यूटोरियल के रूप में, आप उनको देखिए, ट्विटर ऐप इंस्टॉल करिए और ज़्यादा से ज़्यादा हैशटैग का प्रयोग करिए ताकि आपकी मुद्दे प्रमुखता से ऊपर आएँ और इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।